हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस देश की जो दुनिया के सबसे खतरनाक नियमों वाला देश माना जाता है, जिसमें चोरी करने वाले का हाथ काट दिया जाता है। जी हाँ, आपने सही समझा, हम बात करेंगे सऊदी अरब के सख्त नियमों के फैक्ट्स की। दोस्तों, सऊदी अरब एक इस्लामी देश है और इसका कोई संविधान नहीं है। यहाँ का कानून इस बात पर विश्वास रखता है कि पवित्र ग्रंथ कुरान पाक में जिस गुनाह की जो सजा अल्लाह पाक ने रखी है, उसी को फॉलो करते हुए सजा दी जानी चाहिए। सऊदी अरब में पहले महिलाओं को वोट डालने की आजादी नहीं थी। उनको ये अधिकार कुछ साल पहले यानी सितंबर 2011 में वहां के किंग अब्दुल्ला द्वारा दिया गया। फिर साल 2015 में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शंस में भी महिलाओं को पार्टिसिपेट करने और इलेक्शन लड़ने का राइट मिल गया। दोस्तों, सऊदी अरब दुनिया का अकेला ऐसा देश है जहां कोई नदी नहीं है, पर यह देश पीने और इस्तेमाल करने के लिए बहुत बड़े पैमाने पर समुद्र का पानी फिल्टर करता है और उसे सील्ड पैक फॉर्म में लोग खरीदते हैं। पर इनकी अत्याधुनिक वाटर फिल्टर टेक्नोलॉजी के चलते आज सऊदी में पानी की कोई कमी नहीं है। पानी के रेट्स भी पब्लिक को अब बहुत कम देने होते हैं, क्योंकि ये डिपार्टमेंट पूरी तरह गवर्नमेंट के हाथ में है। दोस्तों, और देशों की तरह सऊदी अरब में भी मर्डर यानी हत्या को सबसे सीरियस क्राइम माना जाता है, जिसकी सजा मौत है। पर इसके फैसले का सिस्टम बिल्कुल अलग होता है। जुमा की नमाज के बाद सबूतों और गवाहों के बयान के आधार पर काजी यानी जज हत्यारे को मौत की सजा सुनाते हैं और पब्लिक के सामने उसकी गर्दन काट दी जाती है। पर यदि परिवार उस हत्यारे को माफ कर दे तो उसकी जान बच सकती है। दोस्तों, बलात्कार जैसे इंसानियत को शर्मसार करने वाले आरोपी के बचने के चांसेस सऊदी अरब के कानून में बिल्कुल इम्पॉसिबल होते हैं। वहां ऐसे अपराधी को संगसार करने का कानून है, यानी अपराध साबित होने पर काजी के ऑर्डर से उस व्यक्ति को बांधकर आम पब्लिक के द्वारा उस पर पत्थर बरसाने का हुक्म दिया जाता है। दोस्तों, सऊदी अरब में चोरों की भी खैर नहीं है। वहां यदि कोई व्यक्ति चोरी करते हुए पकड़ा जाता है तो उसका दाहिना हाथ काट दिया जाता है। खास बात तो यह है कि चोरी चाहे छोटी हो या बड़ी, हर चोरी की सजा हाथ काट नहीं होती है। पर यदि वही व्यक्ति फिर चोरी करता है तो उसके एक हाथ के साथ एक पैर भी काट दिया जाता है। डकैती के मामलों में मौत की सजा दी जाती है। दोस्तों, ड्रग्स लेना या नशे का व्यापार करना सऊदी अरब में बहुत बड़ा अपराध समझा जाता है, जिसकी सजा के रूप में नशा करने वाले को कोड़ों से मारा जाता है और यदि वो दोबारा पकड़ा जाता है तो सीधे सजाए मौत मिलती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कर दे। आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।